नमस्कार दोस्तों, best city in India government job पर मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। जय हिंद साथियों। अभी तक आपने हमारा चैनल लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, क्योंकि आगे की कोई भी itbp से रिलेटेड जानकारी आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, आप सभी के मन में एक ही क्वेश्चन चल रहा होगा कि यार itbp trademan का एग्ज़ाम कब होगा, क्योंकि itbp trademan का एग्ज़ाम है जो पिछली 10 तारीख को हुआ था, जो कैंसिल हो गया है। 15 तारीख को ऑफिशियल नोटिस पे आ गया था। चलिए आपको हम बताते हैं वो ऑफिशियल नोटिस जो itbp की ऑफिशियल साइट पे दे रखा है। अभी आप ऑफिशियल साइट देख ही रहे हो itbp की। तो चलिए दोस्तों, यहाँ लिखा हुआ है constable trademan requirement in itbp all candidates short listed for written test of constable trademan requirement in itbp are informed to check the registered email ID and mobile phone for latest update. इन्होंने यही दिया है या मतलब ये सूचना दे दी कि भाई सभी के फ़ोन के ऊपर या ईमेल के ऊपर मैसेज कर दिया हमने कि इनका पेपर कैंसिल हो गया है और एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन के कारण। इन्होंने अभी भी खुलासा नहीं किया है कि भाई किस कारण पेपर कैंसिल किया है, वो तो आप सभी को पता ही है यार। तो जहाँ तक आपको पता ही है कि भाई सभी के मन में यही क्वेश्चन उठ रहा होगा कि, कि यार itbp का एग्ज़ाम कब तक होगा, जल्दी कंडक्ट करवा दिया जाए तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि ये भर्ती 2017 में आई थी। अभी इस भर्ती को 4 साल पूरा होने जा रहे हैं, लगभग 4 साल पूरे हो गए होंगे। तो दोस्तों, जहाँ तक हमारे को सूचना मिली है कि itbp का एग्ज़ाम कब होगा, कई बंदे बोल रहे हैं कि सर 15 फरवरी को एडमिट कार्ड आएगा और 21 फरवरी को इसका एग्ज़ाम होगा। तो दोस्तों, अभी तक इन्होंने itbp के ऑफिशियल साइट पर कोई नोटिस नहीं डाला है। और दूसरा क्वेश्चन और है कि सर इस पोस्ट ऑफ इंक्रीज हुई है क्या, 636 पोस्ट हो गई है और इसकी ट्रेनिंग डेट भी आ गई अगस्त में। तो दोस्तों, अभी तक इन्होंने कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है कि हमने पोस्टें बढ़ा दी है या घटा दी है। दोस्तों, घटने का तो सवाल ही नहीं, बढ़ेगी, क्योंकि लगभग इस भर्ती को पूरा होने के लिए कितने 4 साल हो गए हैं और 4 साल के अंदर नहीं नहीं होते ही मान के चलो कि भाई हर एक यूनिट के अंदर 2 कुकमैन या 2 trademan के कर्मचारी तो रिटायरमेंट होते ही होते हैं हर साल के अंदर, या 5 होते ही होंगे। ज़्यादा से ज़्यादा कम से कम 2 मान लो और ज़्यादा से ज़्यादा 5 मान लो, तो भी यार 4 साल के अंदर कितनी पलटन है itbp की। दो दो रिटायरमेंट लिया होगा तो भी 500-600 रिटायरमेंट ले लिया होगा। तो सभी के लिए खुशखबरी है कि भाई itbp की पोस्ट है तो 100% इंक्रीज होगी।
ठीक है, अब रही दूसरी बात कि जब तक हम इसका विश्वास नहीं करते, जब तक इनके ऑफिशियल साइट पे कोई नोटिफिकेशन आ जाए। नोटिफिकेशन आए तो ही विश्वास करते, नहीं तो अपने को क्या पता चलता कि यार इसकी पोस्ट इंक्रीज कर दी गई है। और जहाँ तक हमारा सोर्सेज होता है, हमें पता चला है कि इसके अंदर पोस्ट इंक्रीज कर दी है छः सौ सत्तीस के लमसम। तो दोस्तों, चार साल के अंदर ये सबसे बेहतर मौका है। अगर पोस्ट इंक्रीज हो गई तो अपने किस्मत की बात, क्योंकि लगभग मैंने सुना है और सभी को पता ही है कि भाई पच्चीस हज़ार के लमसम और ट्रेड्स के बंदे इसमें परीक्षा देने बैठेंगे और पच्चीस हज़ार में से लगभग पढ़ने वाला बंदा कोई नहीं है इसके अंदर, क्योंकि चार साल हो गए। देखो, चार साल के अंदर एनटीपीसी की भर्ती निकली थी दो हज़ार पंद्रह सोलह की, ठीक है, और उसके बाद और निकली थी इसकी डी ग्रुप की निकली थी, डी ग्रुप के बाद रेलवे जेई की निकल गई, एसएससी एमटीएस निकलती है हर साल, हर एक स्टेट वाइजर की पुलिस की निकलती है, एसएससी जीडी की निकली है। तो दो, तो दोस्तों बहुत सारी भर्ती निकली है। अगर जो बंदे उन भर्तियों के अंदर भी नहीं हो पाए तो यार ये तो बहुत बड़ी मुश्किल की बात है कि ये भी इसी का पेपर क्लियर कर लेंगे। तो दोस्तों जो पढ़ने वाले बंदे हैं और जिन्होंने अभी तक कि भाई हम पॉइंटों से पीछे रह रहे हैं हर एक एग्ज़ाम के अंदर, तो उनका भर्ती होने के लिए बहुत ही बेस्ट मौका है, बहुत ही बेस्ट मौका है। इस मौके को गवाए मत, क्योंकि ये भर्ती होने का और भर्ती पाने का सपना होता है किसी बंदे का। जैसे मैं खुद भी itbp trademan की ही तैयारी कर रहा हूँ। इसी बार मेरे सैंतालीस क्वेश्चन राइट थे दोस्तों मेहनत से, और मैं वैसे तीन बार आर्मी में ग्राउंड फिट भी हो चुका हूँ, पर वो भी trademan से था। तो आपको पता ही है कि आर्मी trademan के अंदर पोस्टें बिल्कुल कम आती है, तो इसलिए मैं पेपर क्वालिफाई नहीं कर सका। और आपको पता ही है कि हम भी तैयारी कर रहे हैं और आपके साथ साथ, और जहाँ तक हमें सूचना मिली है कि भाई itbp का एग्ज़ाम है, जो ध्यान से सुन लेना, itbp का एग्ज़ाम है जो कंफर्म नहीं बता सकता हूँ आपको कब होगा, पर जहाँ तक हमें सूचना मिली है कि itbp का एग्ज़ाम है जो सात मार्च को होगा। कितने तारीख को? सात मार्च को। तो दोस्तों अभी आपके पास एक महीना बचा है, जितनी दबा के तैयारी कर सको उतनी तैयारी कर लो। और दोस्तों आपने हम मेरा पूरा वीडियो देखा है तो एक लाइक ही भी बनता है यार, और सब्सक्राइब भी बनता है यार। अभी तक आपने हमारा चैनल लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें। भविष्य में itbp constable exam से रिलेटेड कोई भी जानकारी सबसे पहले आपको the best city in India government job पर आपको मिलेगी।
और हमारा ये चैनल भारत की महत्वपूर्ण सिटियाँ और government job related video provide कराता है। ओनली फॉर डिफेंस जॉब से रिलेटेड ही ये वीडियो प्रोवाइड करवाता है, अदर जॉब का नहीं मिलता है हमारे इसी यूट्यूब चैनल पर आपको। जय हिंद। जब तक itbp की एग्ज़ाम डेट आती है, जब तक नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतज़ार करते रहिए साथियों। जय हिंद।